बापूजी ने ना बहुत बहुत मेहनत करके एक पेड़ लगाया है और वो पेड़ को सींचने में बापूजी को पचास साल लगे हैं। जब जब साधक भ्रांतियों में फंसता है ना, उसकी आध्यात्मिक यात्रा खंडित हो जाती है। तो जो बापूजी के वचन हैं हम उस पे अडिग रहे। जिसकी बुद्धि कोई खंडित हो गई होगी, कोई नाम जब छोड़ के बैठ गया होगा, तभी ये विचार आ रहे हैं। लोगों को कहीं से तोड़ के कहीं से जोड़ना, ये तो बहुत गलत बात है। व्यर्थ का चिंतन, बोलिए, व्यर्थ की बातें साधक का पतन करती हैं। जब जब हमारी श्रद्धा में कोई कमी आएगी ना, तो दूसरे की बोली हुई बात हमारे दिमाग में बैठेगी। तो आप दूसरे को दोष देने से पहले आप अपना दृढ़ता मजबूत कीजिए। जब हम कमजोर होंगे, हमारे मन में कोई संशय का विचार होगा, तो छोटा सा द्वंद्व भी हमको हावी हो जाए। किसी को तोड़ना हो तो संशय की खटास उसको तोड़ने के लिए बहुत होती है। ये माया बड़ी प्रबल है। इतने साल ध्यान भजन करते करते भी कई बार मन संगति के कारण, कई बार मन अशुद्ध आहार के कारण, कई बार मन सुनी सुनाई बातों के कारण उलझ जाता है। और जब जब ये उलझता है ना, मैंने शास्त्रों में पढ़ा है कि माया बहुत खुश होती है। माया सोचती है इतनी माला करेंगे क्या, ये इसी जन्म भगवान पालेंगे, फंसाओ इसको, तो कहीं कहीं से तो फंसाएंगे, तो ऐसे नहीं फंसाएंगे तो वैसे फंसाएंगे। वो माला करके छूट जाती है और बोलो कहाँ मीटिंग पे आना है, वो तो किसको मारना है, किधर चलना है, वो दिमाग उधर ही चला जाता है। तो इन बातों में उलझे नहीं। दुर्गा सप्तशती पे माता का एक स्वरूप भ्रांति आता है। शब्द बोलिए तो भ्रांति। जब जब साधक भ्रांतियों में फंसता है ना, उसकी आध्यात्मिक यात्रा खंडित हो जाती है, उसकी आध्यात्मिक यात्रा धीमी हो जाती है। और माँ पार्वती सती भी जब शिवजी को पाने के लिए जतन कर रही थी, तो नारद जी द्वारा भी उनको कहा गया कि इनको पाके क्या करोगी, भस्म ही तो लगाते हैं। और तो छोड़ो, भगवान शिव भी स्वयं माता को समझाने आए कि कैलाश पे कुछ नहीं है, ठंड में ठुठर जाओगी, किसको अपना पति बनाने जा रही है।
तो माँ इतनी मजबूत, कहाँ जहाँ शिव रह सकते हैं वहाँ मैं भी रह सकती हूँ। तो माँ पार्वती जैसी निष्ठा कि मेरे भोलेनाथ रह सकते हैं तो मैं भी रह सकती हूँ। तो जो बापूजी के वचन हैं हम उस पर अडिग रहें। और बुरा नहीं मानना, एक बात बताती हूँ, मैंने जो अनुभव किया है कि ये व्यर्थ का पानी कौन बिलोते हैं, व्यर्थ का पानी कौन बिलोते हैं? जिनके पास टाइम, हाँ जी, वही पानी बिलोते हैं। क्योंकि पानी बिलोने से न मक्खन निकलने वाला है ना छाछ बनने वाली, पानी बिलो की करना क्या है। तो पूरे दिन मोबाइल पे वो व्हाट्सएप और ये एक दूसरे को भेजते रहना, भड़काऊ भाषण देना, ऐसी मति क्यों आती है? क्योंकि कोई, मुझे लगता है कि कोई काम धंधा नहीं है, काम धंधा तो नहीं है, मुझे माफ़ कीजिएगा, भगवत प्राप्ति के मार्ग में रुचि भी नहीं है, तभी वो व्यर्थ के चिंतन में और व्यर्थ की बातों में जा रहे हैं। कहते हैं एक बुढ़ा आदमी था, वो गांव के चौराहे पर बिल्कुल मध्य में सुबह छः बजे चारपाई और डंडा लेके आके बैठता था और शाम को छः बजे चारपाई और डंडा लेकर वापस जाता था। तो उसको लोग पूछते थे कि तू बैठ के करता क्या है? तो बोले जो जो अपनी गाय भैंस लेके जाते हैं मैं गिनता हूँ, और शाम को जब वापस आते हैं तो मैं फिर गिनता हूँ, और मैं उनको बोलता हूँ बराबर है, जितनी ले गए थे उतनी ले आए। तो पड़ोसी ने बोला वो तो जिसकी होगा वो खुद ही गिनेगा, तो तू क्यों गिन रहा है? तो बोले क्या करूँ, मेरे पास कोई, कितने अच्छा जवाब दे रहे हैं आप, <laughs> मेरे पास कोई काम ही नहीं है, मैं यही काम ढूंढ लेता हूँ। तो जिसको ध्यान भजन में रुचि नहीं होगी, जिसको अपने गुरु के दैविक कार्य में विश्वास ना होगा, जिसकी बुद्धि कोई खंडित हो गई होगी, कोई नाम जब छोड़ के बैठ गया होगा, तभी ये विचार आ रहे हैं। वरना आध्यात्मिक यात्री हो, सालों से पूनम भरता हो, गुरु चरणों में बैठ के होली खेली हो, प्रसाद पाया हो, तो ये द्वंद्व कैसे आपके हृदय में आ रहे हैं? और फिर भी कभी आ रहा है, मन है, स्वभाव है। आप बात कीजिए, बैठिए, खोलिए, बोलिए, मेरे मन में ये आ रहा है, संशय है, खोलो। पर खोलोगे नहीं, बोलोगे नहीं, और सीधे सीधे लोगों को जोड़ना और तोड़ना, कहीं से तोड़ के कहीं से जोड़ना, ये तो बहुत गलत बात है। कहते हैं सबसे बड़ा पाप क्या है? का संतों और सतगुरुओं से शिष्य को तोड़ना सबसे बड़ा पाप है। वो चल रहा है, वो आध्यात्मिक यात्रा कर रहा है, वो भजन कर रहा है, वो व्रत कर रहा है, करने दो उसको, बढ़ने दो, वो अपनी निष्ठा से गुरु कृपा से आगे पाएगा। लेकिन उसको वहां से काट दोगे तो बाद में पता है क्या होगा, न वो यहाँ का बचेगा न वो वहाँ का बचेगा, क्योंकि जहाँ उसको काट के ले जा रहे हो वो पहले से ही ठन ठन पाल है।
जयराम जी की। तो साधक को साधना करने में तो सावधान रहना चाहिए, पर अपनी साधना को बिखेरना भी नहीं चाहिए। उड़िया बाबा के उपदेश नामक पुस्तक में आता है कि व्यर्थ का चिंतन, व्यर्थ की बातें, व्यर्थ का चिंतन, बोलिए, व्यर्थ की बातें साधक का पतन करती हैं।
साधक का पतन करती है।
कोई भी साधक यदि व्यर्थ की बातें और व्यर्थ का चिंतन करेगा तो उसकी आध्यात्मिक यात्रा खुद ही नीचे ऊपर हो जाएगी। और फिर भी मन में पीड़ा है, दुख है कि इतना संघर्ष करने के बाद भी गुरुजी को न्याय नहीं मिल रहा है, गुरुजी बाहर नहीं आ रहे हैं, तो इस पे गहराई से बात सोचनी चाहिए कि कहाँ कहाँ अटकी हुई है, कहाँ कहाँ गांठ है। पर ये तो ना हो कि आश्रम के अंदर ही द्वंद्व फैलाया जाए, आश्रमवासियों के प्रति द्वंद्व फैलाया जाए, नहीं। इससे क्या होगा, हमारी जो संशय भरी वृत्ति है वो हमें और नीचे करती जाएगी और हमें खोखला करती जाएगी। बापूजी ने ना बहुत बहुत मेहनत करके एक पेड़ लगाया है। सहमत हो तो हाँ बोलो, हाँ। और वो पेड़ को सींचने में बापूजी को पचास साल लगे हैं, हाँ या ना। अब वो पेड़ सींच के साढ़े तीन सौ चार सौ आश्रम का रूप बन गया है। इसमें सबसे कठिन परिश्रम किसका है? बिल्कुल आपने और मैंने तो बाद में चींटी और गिलहरी जैसे काम किए हैं, लेकिन शुरुआत इसकी गुरुजी ने की है। कभी अहमदाबाद आओगे ना, मैं उन बुजुर्गों से आपको मिलाऊंगी जिनके साथ बापू ने ईंट से ईंट मिलाकर, जो आश्रम में एंटर होते हैं तो एसडीडी की, एसटीडी की ऑफिस नहीं है, इसको लोगों ने अपने हाथों के साथ बापू के साथ ईंट पे ईंट लगा के काम किया है। मोक्ष कुटीर की नींव बापूजी ने अपने हाथ से रखी। कितने अनुभव है साधकों को। तो इतना विशाल वट वृक्ष है जिसको सींचा बापूजी ने, जिसको सींचने के बाद, मेरे शब्द को बुरा मत लेना, उसकी सुरक्षा भी किसने की? बापू ने, कि कहीं ये फिसले नहीं। कितनी बार एक प्रसंग सुनाते हैं कि वो मैं कहीं और गया तो गुरुजी ने कहा कि लीलाशाह बापू ने मुझे, याद आ रहा है किसी को? क्यों सुनाते हैं आपको? सोच में आता है कि मेरे प्रसंग से समझो, अगर तुम भी ऐसे जाओगे तो पकड़ूंगा तुमको। सुनाते वो हैं लेकिन निशाना हमारा है कि पकड़ जाओगे। तो बापू ने न केवल वृक्ष लगाया, उसको सींचा, पर मैं कहूंगी उसको चारों बाजू से सुरक्षा दी। और आप और मैं, सूरत बोलो, कलकत्ता बोलो, मुंबई बोलो, उड़ीसा बोलो, जहां देश का नाम लो, कोने का लो, सब उस पेड़ के नीचे आके बैठकर दीक्षा लेके क्या कर रहे हैं? माला। अब आप कह रहे हो ये पेड़ की डाली असली नहीं है, इसको पानी गलत पिलाया है, ये डाली किसी और की है, इसमें कैसे आ गई? अरे मालिक बैठा है, उसको सींचने वाला स्वयं बैठा है, उस पेड़ को लगाने वाला स्वयं मेरा सदगुरु बैठा है। उसकी छांव में जिन्होंने आनंद पाया है वो लाखों करोड़ों स्वयं, फिर तुम क्यों दोष निकाल रहे हो? तो ऐसे कोई दोष निकाले ना तो उसको समझाओ कि तुम क्या बोल रहे हो। मेरे गुरुदेव का विशालता तो देखो। जहां बापूजी गए, आप कभी यात्रा तो करो, कितने सुंदर सुंदर आश्रम है। कभी आप प्रयागराज तो चलो, त्रिवेणी के संगम पे जो आश्रम बना है वहां बैठो तो सामने गंगा जी के दर्शन होते हैं। इतना सुंदर आश्रम। और बापूजी जब उस आश्रम में गए, कहा जिसको ज्ञान पाना हो, जिसको अभ्यास में सफल होना हो, इधर आके रहे। तो क्यों सींचा? वहां तो छह लोग ही रह रहे हैं, बापूजी तो पांच बार भी उस आश्रम में मुश्किल से गए, लेकिन कितने लोग साधक जाके वहां पर मौन मंदिर करके आ रहे हैं। तो गुरुजी को क्या करना है? सूरत में कितना लाभ ले रहे हैं लोग, कितने लोग शिव मंदिर में जाके भजन करते हैं। शिवरात्रि पे नौ हजार लोग आए मंदिर में। तो क्यों? वृक्ष बापू ने लगाया, छाया पाओ, आनंद लो, फल खाओ, पर पेड़ में दोष दर्शन ना करो। और कोई दोष दर्शन कराए ना तो उसकी दृष्टि को बदलने का जतन करो, नहीं तो वो हमारी दृष्टि बदल देगा। जयराम जी की। इतने अच्छे अच्छे साधक अपनी दृष्टि क्यों बदल रहे हैं? कल मुझे भिवानी समिति से फोन आया, हरियाणा से। हमारे समिति के अध्यक्ष हैं, मास्टर जी कहते हैं उनको, वो कल बस भर के कहीं लेके जा रहे हैं लोगों को। तो मेरे को बोला, बहन जी इनको देखो क्या हो गया है। मैंने बोला ये दिमाग कहाँ से आ रहा है आपको? तो बोले इसने बोला, उसको पूछा किसने बोला, इसने बोला। तीन चार लोग इकट्ठे निकल गए आपस में। फिर रोका तो चारों समझ गए, संस्कार तो हैं बापू के, कहाँ जा रहे हैं आप लोग? तो कहीं भी जाओ उससे पहले सोचो कि जहाँ जा रहे हो उसकी मंजिल क्या है। मंजिल तो हमें बापूजी ने पहले ही दे दी है, रास्ते तो हमें बापूजी ने पहले ही दे दिया, तो हमें कोई और दरवाजा खटखटाने की जरूरत ही नहीं है। तो हनुमान जी की एक निष्ठा रही राम जी के चरणों में, विभीषण की एक निष्ठा रही राम जी के चरणों में। एक शास्त्र में एक प्रसंग लिखा था कि मंदोदरी ने एक अनुष्ठान शुरू किया था, मंदोदरी ने एक यज्ञ शुरू किया था। अनुष्ठान के बाद वो यज्ञ करती थी, और उस अनुष्ठान और यज्ञ का मंदोदरी ने संकल्प किया था कि रावण की युद्ध में मृत्यु ना हो।
क्योंकि सात सतियों में अगर किसी का नाम आता है तो एक नाम मंदोदरी का भी आता है। तो उसने ऐसा जप अनुष्ठान किया था, लेकिन हनुमान जी को पता चला कि सती है और ये अगर इस तरह निष्ठा के साथ ये हवन करेगी, जप करेगी, तो हमारा लक्ष्य प्राप्ति तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो कहते हैं हनुमान जी को कुछ खेल खेलना पड़ा था, और खेल में कुछ ऐसा हुआ कि उसके कान तक ये आवाज़ आई कि रावण का देह छूट गया, रावण की देह छूट गई। जैसे उन्होंने ऐसा सुना तो वो यज्ञ और जप आधे में छोड़ दी और दौड़ी दौड़ी पूछ रही थी, क्या ये सत्य है, क्या ये सत्य है, क्या ये सत्य है? तो शाम तक जब वहाँ तक पहुँची तो पता चला कि ये सत्य नहीं है, लेकिन उनका यज्ञ और जप दोनों खंडित हो गया। तो हनुमान जी ने उनसे क्षमा मांगी, कहा मैं आपको खंडित न करता तो बहुत बड़ी अधर्म की जीत हो जाती। कहा लेकिन आपकी जीत बाद में हुई, मेरी हार पहले हुई। कहा हाँ, क्योंकि तुम यज्ञ में तो बैठी थी, जप में तो बैठी थी, पर तुमको उस पर पूरा भरोसा नहीं था, तभी तो तुम आधे में उठ के खड़ी हो गई। अगर तुम्हें भरोसा होता तो तुम कहती जब तक मेरा जप और हवन पूरा नहीं होगा मैं खड़ी। तुम्हारी श्रद्धा में कमी थी। बुरा नहीं मानना मेरी बात का। जब जब हमारी श्रद्धा में कोई कमी आएगी ना, तो दूसरे की बोली हुई बात हमारे दिमाग में बैठेगी। अगर हमारी श्रद्धा मजबूत होगी तो हमारी बोली हुई बात उसके दिमाग में बैठेगी। और अंतिम निवेदन करूंगी, फिर सुंदर प्रसंग सुना रही हूँ कि कोई आपको ऐसा बताए कि आज मुझे कोई जबरदस्ती पिक्चर में ले गया था जयराम जी की, तो मेरे जैसा व्यक्ति नहीं मानता इस बात को। कोई कहे ना कि मुझे जबरदस्ती ले गया तब मैं नहीं मानती। मैं इस बात में मानती हूँ कि जब तक मैं नहीं चाहूँगी तब तक मुझे कोई पिक्चर में, मैं उनको मानती हूँ। बोलो सहमत हो तो बोलो। तो कोई अगर हमको बोल रहा है कि ये चला गया, ये लेके गया, वो तभी गया है जब वो इसमें राजी है। तो आप दूसरे को दोष देने से पहले आप अपना दृढ़ता मजबूत कीजिए कि मेरे को कोई लेके ही कैसे जा रहा है। मुझे कोई बोले तो मुझे उसका जवाब देना आना चाहिए कि मैं न पिक्चर में गया था और न कभी तुझे जाना हो जा, नहीं जाना हो दोबारा मेरे पास ये बात लेकर मत, तो कभी नहीं आएगा।
लेकिन जब हम कमजोर होंगे, हमारे मन में कोई संशय का विचार होगा, तो छोटा सा द्वंद्व भी हमको हावी हो जाएगा। तो द्वंद्वों में ना फंसें, द्वैत में ना फंसें। दूध को फाड़ना होता है तो बहुत ज़्यादा देर नहीं लगती है। कहें कैसे फाड़े? कहा आधा नींबू डालो, दूध अलग पानी अलग। अरे इतना दूध? बोले अरे चार टीपे नींबू के बहुत है। खटास दूध को फाड़ने के लिए बहुत होती है। ऐसे ही किसी को तोड़ना हो तो संशय की खटास उसको तोड़ने के लिए बहुत होती है। और वो भी आध्यात्मिक यात्री को संशय डालना, वो कितने सालों से, कितने वर्षों से, कितने जन्मों से भटकता भटकता सदगुरु द्वार पर आया है और आके उसने सत्संग का पान किया है, और तब उसके मन में यदि संशय भर दिया जाए, उसको खोखला कर दिया जाए, तो उसकी आध्यात्मिक यात्रा, शुद्ध हिंदी में शब्द कहते हैं, मंद हो जाएगी। क्या हो जाएगी? इंग्लिश में कहते हैं स्लो। उसका मन फिर भजन में नहीं लगेगा। इसलिए कभी भी संशय का शिकार ना हो, कभी भी मन में द्वंद्व और द्वैत लेके नहीं चले। नारायण हरि नारायण।